Hi friends, welcome to the desk. Friends, आज का हमारा ऐसे है ट्री। ट्री हमारी ज़िंदगी में कितना महत्वपूर्ण स्थान रखता है वो सबको पता है। आप सब जानते होंगे अच्छी तरह से कि पेड़ पौधों का होना इस धरती के लिए कितने फ़ायदेमंद होता है। तो आज हम ट्री पर ऐसे ही लिखना सीखेंगे English में। अक्सर पहली से आठवीं तक के बच्चों के लिए ये एग्ज़ाम में पूछा जाता है। तो यहाँ पर जिस तरह से लिखा जाएगा वैसा ही आपको लिखना है। तो शुरू करते हैं। TREES are an important part of ecosystem. TREES ecosystem का बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा होता है। इम्पोर्टेंट पार्ट मतलब महत्वपूर्ण हिस्सा ऑफ इकोसिस्टम। इकोसिस्टम का मतलब होता है पारिस्थितिक तंत्र। उसके बाद है TREES are used to make furniture and other commercial product. पौधों का यानी पेड़ पौधों का जो इस्तेमाल होता है, यूज्ड होता है, वो फर्नीचर बनाने के लिए होता है और दूसरे तरह के कमर्शियल प्रोडक्ट मतलब व्यापारिक product. TREES take in carbon dioxide and give us oxygen. आप सभी जानते होंगे कि पेड़ पौधे कार्बन डाइऑक्साइड अंदर लेते हैं और हमें ऑक्सीजन देते हैं। TREES provide animals with food and shelter. TREES यानी कि पेड़, प्रोवाइड मतलब देना, प्रदान करना। एनिमल्स, एनिमल्स को ट्री क्या देते हैं? विथ फूड एंड शेल्टर, खाना और शेल्टर यानी कि सर छुपाने की जगह, जो जानवरों के रहने की जगह होती है, छाया देते हैं। TREES also provide human with many important resources. पेड़ मानव को अनेक प्रकार के रिसोर्सेस मतलब संसाधन भी प्रदान करते हैं। TREES are also an important source of medicine. पेड़ दवाइयों के भी महत्वपूर्ण सोर्स यानी कि जरिया यानी कि साधन होते हैं। Planting more and more TREES benefits the environment. Planting more and more TREES मतलब ज़्यादा से ज़्यादा, मोर एंड मोर मतलब ज़्यादा से ज़्यादा, प्लांटिंग मतलब पेड़ लगाना, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाना, बेनिफिट, बेनिफिट्स द एनवायरनमेंट, पर्यावरण को फ़ायदा पहुंचाता है, यानी कि इस धरती पे ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने से इन्वायरमेंट को फ़ायदा होता है। TREES are very important in our life.
पेड़ हमारी ज़िंदगी में बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। तो सो फ्रेंड्स, आप लोगों को अभी समझ में आ गया होगा कि ट्री पर अगर ऐसे आता है लिखने के लिए English में एग्ज़ाम में तो किस तरह से लिखा जाएगा। ऐसे ही जैसे का तैसा लिख देना है, आपको याद कर लेना है, बहुत मुश्किल नहीं है, बहुत ही आसान है। और अगर आप इसी तरह के और भी ऐसे चाहते हैं, और भी बहुत सारा ऐसे चाहते हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।